एसडीएम पत्नी और सफाई कर्मी पति का विवाद लगातार नए मोड़ लेता जा रहा है। बरेली शुगर मिल में जीएम पद पर तैनात sdm jyoti maurya के सफाई कर्मी पति ने जो आरोप लगाए हैं, उसके बाद मचा बवाल अभी शांत भी नहीं हुआ कि दोनों की शादी ही सवालों के घेरे में आ गई है। दोनों की शादी का एक कार्ड वायरल हो रहा है जिससे कई गंभीर सवाल खड़े हो गए हैं। शादी के इस कार्ड में जो जानकारी दी गई है उस पर सवाल उठ रहे हैं। सफाई कर्मी पद पर तैनात Alok Maurya को इस कार्ड में ग्राम पंचायत अधिकारी बताया गया है। वहीं उनके परिवार में भी अधिकांश लोगों को सरकारी नौकरी में दिखाया गया है। इस कार्ड के आधार पर ही सवाल उठ रहे हैं कि क्या आलोक ने झूठ बोलकर शादी की थी। हालांकि Alok Maurya इस कार्ड को फर्जी बताते हैं और कहते हैं कि उन्हें फंसाने के लिए पत्नी ज्योति मौर्य ने ये कार्ड छपवाया है। आलोक कहते हैं कि कार्ड में ज्योति को भी अध्यापिका बताया गया है, जबकि शादी के वक्त वो खुद पढ़ाई कर रही थी। बता दें, ये मामला पिछले दिनों तब चर्चा में आया जब sdm jyoti maurya के पति Alok Maurya मीडिया में सौ पन्नों का सबूतों का पोथा लेकर आ गए। Alok Maurya और ज्योति की शादी दो हज़ार दस में हुई थी। आलोक ने ज्योति की सरकारी नौकरी में तैयारी की हर संभव मदद की। दो हज़ार पंद्रह में ज्योति मौर्य सोलहवें रैंक के साथ पीसीएस अधिकारी भी बन गईं। दोनों की दो जुड़वा बेटियां भी हैं। लेकिन चंद ही सालों में ऐसा क्या हुआ कि परिवार का मामला अखबार में आ गया। दरअसल सफाई कर्मी के पद पर तैनात पति Alok Maurya ने अपनी एसडीएम पत्नी पर बेवफाई के साथ साथ रिश्वत लेने जैसे गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने पुलिस को सबूत भी सौंपे हैं। Alok Maurya का आरोप है कि उनकी पत्नी ज्योति का होमगार्ड कमांडेंट के पद पर गाजियाबाद में तैनात manish dubey के साथ अवैध संबंध है और उन्होंने कहा कि दोनों मिलकर उनकी हत्या भी करवा सकते हैं। अब शादी के कार्ड का नया विवाद सामने आ गया है। अहम सवाल ये है कि ये कार्ड फर्जी है या आलोक ने झूठ बोलकर शादी की थी। ज्योति मौर्य और Alok Maurya के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। इस बीच कभी ज्योति का कथित गालियों वाला वीडियो वायरल होता है तो कभी उनकी शादी का card. Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।